Hello everyone, so welcome back to another video. तो गाइस आज से हम आपका जो रीजनिंग टॉपिक है फॉर your JKSSB VLW exam वो रिज्यूम करने जा रहे हैं। अभी तक हमने बड़े से टॉपिक्स कवर अप कर चुके हैं, तो उसको मैंने प्रॉपरली प्लेलिस्ट बनाई हुई है, आप उसको ऊपर आई बटन में क्लिक करके देख सकते हो। अब जितने भी रिमेनिंग टॉपिक मैं आप सबसे वादा करता हूं कि हम आने वाले दिनों में से कंप्लीट कर देंगे, फ्री ऑफ कॉस्ट हमारे यूट्यूब पे चलाया जाएगा। तो बता दूं जो भी चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि हमारे एंड से जब भी न्यू वीडियो अपलोड हो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो गाइस बात करते हैं आज का टॉपिक, जैसे कि आप सबने स्क्रीन पे देख लिया होगा, डेट ऑफ मैट्रिक्स। आज हम एक टॉपिक करने जा रहे हैं डेट ऑफ मैट्रिक्स। बड़े से स्टूडेंट्स इस टॉपिक को नहीं भी जानते होंगे, इन्होंने इस तरह के क्वेश्चंस नहीं भी देखे होंगे, लेकिन आप सबको बता दूं एसएससी पैटर्न में इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं और VLW का एग्जाम उसी पैटर्न बेस्ड जाने वाला है। अब आपके मन में एक भी क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन आ रहा होगा, सर मैट्रिक्स टॉपिक तो उधर मेंशन नहीं है, फिर क्या है, फिर क्यों हम ये कर रहे हैं? तो आप सबको बता दूं ये आपका लॉजिकल रीजनिंग आपको उधर टॉपिक मेंशन्ड है, उधर उस टॉपिक में आपका ये आ सकता है, उधर से ये क्वेश्चन आने के बड़े हाई चांसेस रहते हैं। तो उसके कारण मैं कोई भी आपके साथ रिस्क नहीं लेना चाहता, इसलिए जितने भी क्वेश्चन बनेंगे, जितने भी क्वेश्चन फ्रेम होंगे, जितने टॉपिक्स लॉजिकल रीजनिंग में आते होंगे, वो भी मैं आपको जैसे करा के जाऊंगा। तो चलो गाइस आगे बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए। आप सबको बता दूं अगर आप हमारा JKSSB VLW का कंप्लीट कोर्स लेना चाहते हो, अगर VLW का कंप्लीट कोर्स लेना है आपने, जिसमें आपको कंप्लीटली हमारा डेट सिलेबस मिल जाएगा जो वीडियो लेक्चर्स के फॉर्म में होगा। वीडियो लेक्चर के साथ साथ आपको उसमें मॉक टेस्ट हमारे मिल जाएंगे। मॉक टेस्ट आपके टोटल टेन मॉक टेस्ट रहेंगे, फुल मॉक टेस्ट टेन आपके फुल रहेंगे और साथ में हर एक सेक्शन के भी आपको दस दस सेक्शन मॉक टेस्ट मिल जाएंगे। साथ में आपको द पीडीएफ मटेरियल प्रोवाइडेड है ईच एंड एवरी टॉपिक का, जैसे जैसे टीचर पढ़ाती है उधर आपको पीडीएफ मटेरियल भी प्रोवाइड कर दिया जाएगा। और साथ में अगर आपके कोई भी डाउट्स है उधर डिस्कस किए जाते हैं। तो आप सबको बता दूं ये सिंपली हमने एक नॉमिनल चार्जेस रखे हैं, दैट जो three ninety nine, simply three ninety nine अभी ऑफर प्राइस चल रहा है, तो थ्री नाइनटी नाइन में आपको अवेल हो जाएगा। लाइफ टाइम तक इसकी एक तरह से वैलिडिटी रहेगी और आप सब तो आप हमारा अवेल काम पे कर सकते हो, that is our website, that is W W W dot I G classes dot com. ये हमारी वेबसाइट है, सिंपली गूगल पे सर्च कीजिएगा, उधर आपको अवेलेबल हो जाएगा। कोर्स ऑप्शन में जाना उधर आ जाएगा, नहीं तो आप हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो प्ले स्टोर से, that is I G classes, उधर भी आपको एक कोर्सेज अवेलेबल है। तो चलो गाइस बिना टाइम वेस्ट करते हुए आगे बढ़ते हैं। आज का हम देख लेते हैं पहले सुविचार क्या कहता है, आज का हमारा कोट ऑफ द डे क्या कहता है। कहता है there is no substitute for your hard work. मतलब कि आपके जो हार्ड वर्क है, आपका जो लगन है, कोई भी अगर आप कुछ चीज को पाना चाहते हो लगन से करोगे तो उसके लिए आपके लिए हार्ड वर्क बड़ा जरूरी है और उसका कोई, उसके लिए कोई दूसरा उपाय नहीं, उसका कोई दूसरा अल्टरनेट नहीं है। तो इसलिए अगर आप किसी भी चीज को शिद्दत से पाना चाहते हो, आपको कोशिश करनी पड़ेगी, लगन लगाना पड़ेगा, जी जान लगानी पड़ेगी उस चीज को पाने के लिए। तो चलो गाइस आगे बढ़ते हैं उसी जी जान के साथ।
ये रहा आपका मैट्रिक्स का क्वेश्चन। इस तरह के क्वेश्चंस उधर आते हैं। होप सो आप सबने कुछ इस तरह के क्वेश्चंस देखे भी होंगे। बड़े एग्जाम्स अगर आपने दिए हैं या आपने कोई एसएससी लेवल का कोई एग्जाम दिया उधर भी आपने इस तरह के क्वेश्चन देखे होंगे। उधर दो टेबल बने होते हैं, टेबल्स में आपको ए बी सी डी वगैरह लिखा होता है। कभी कभी टेबल के साथ साथ आपके अल्फाबेट्स लिखे होंगे, अल्फाबेट्स के साथ सिंबल्स भी लिखे होंगे, बहुत कुछ लिखा होगा। आगे इस वीडियो में कंप्लीट करा दूंगा, आपको बता दूंगा किस तरह के क्वेश्चंस में बनते हैं। तो बात करते हैं इधर क्वेश्चन एक बार पढ़ लेते हैं। कहता है कि इधर दो, दो मैट्रिक्स दिए हुए हैं, ठीक है। ये जो दो टेबल है ना, ये मैट्रिक्स वन है, सेकंड वन is matrix to. कहता है मैट्रिक्स वन में आपके जीरो टू फोर नंबरिंग है और मैट्रिक्स टू में आपका फाइव टू नाइन नंबरिंग है। मतलब कि आप देख सकते हो इधर एग्जाम्पल दी होती है, एग्जाम्पल दी है, कहता है डी, देखो डी एक ये भी है, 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 डी एक ये भी है। अब ध्यान से देखना, इन्होंने ना एग्जाम्पल देखके आपको समझाया होगा, आपको बताया होगा जो डी है, डी के टाइम पे आप सबसे पहले क्या ले रहे हो। कह रहा है सबसे पहले हम क्या ले रहे हैं, कॉलम ले रहे हैं, कॉलम के बाद रो ले रहे हैं, ठीक है। अगर आपको डाउट भी है सर कॉलम कौन सा होता है, रो कौन सा होता है, इधर से आपको और क्लियर हो जाएगा। कहता है फोर्टी वन, फोर्टी वन, देखो ध्यान से, फोर्टी, ये तो फोर जीरो आया ये वाला, अगर मैं इस कॉलम से देखूं। अब बात होती है फोर्टी वन, फोर्टी वन मतलब ये और ये, मतलब कि पहले कौन सा लिया जा रहा है, ये, ये वाले ऑप्शन जो है ना, ये अपर वाली साइड जिसको कॉलम बोलते हैं, ये पहले लेनी है और रोज बाद में लेनी है, ये कह रहा है, ठीक है। मतलब कि अगर मैं बोलूं इस एल का क्या नंबर है, आप बोल रहे हैं सर थ्री और वन। मैं अगर बोलूं ये इस एल का क्या नंबर है, आप बोल रहे हैं सर वन और टू, मतलब ट्वेल्व है। मैं बोलूं इस एच का क्या नंबर है, आप बोल रहे हैं सर टू और फोर, ट्वेंटी फोर है। मैं बोलता हूं आप इस आई का नंबर बताओ, आप बोल रहे हैं सर वन और फोर नंबर है इसका। क्लियर है? इस तरह से हमने इस मैट्रिक्स को देखना होता है और हमें जो भी कोड वर्ड उधर दिया होगा, कोई भी सीरीज दी होगी, हमने उसको एक तरह से सॉल्व करना है। अब देखते हैं इधर क्या दिया हुआ है, ध्यान से देखना, इधर क्या दिया हुआ है, लाइफ। क्या दिया हुआ है इधर, लाइफ। इधर हम क्या करेंगे, सिंपली ऑप्शंस को पकड़ेंगे। पहला ऑप्शन में 21 दिया एल, एल देखो 21 है, देखो ये आ गया पहले 2 और ये आपका आ गया 1, तो 21 पे तो गाइस ओ बैठा हुआ है, 21 में तो ओ बैठा हुआ है, तो ये नहीं हो सकता। मतलब कि पहला ऑप्शन भी गलत, दूसरा ऑप्शन भी गलत, क्योंकि उधर भी एल ट्वेंटी वन है, ठीक है। तो पहला और दूसरा ऑप्शन हमारा क्या हो गया, गलत हो गया। अब थर्ड वन की बात करते हैं, 31 कहता है 31, बिल्कुल सही, 31 पे एल बैठा हुआ है, तो अभी तक मेरा सी ऑप्शन सही चल रहा है, ठीक है। एलिमिनेट हो चुके हैं दो ऑप्शन। डी में बोलता है 32, तो 32 में तो हमारा एच बैठा है, तो डी ऑप्शन भी एलिमिनेट हो गया, तो C option is the right one. ये हमारा क्या है, आंसर है। लेकिन मैं आपको इसको पूरा सॉल्व करके दूंगा, हम एक बार चेक कर लेते हैं सही है भी है कि नहीं है। एल एम आर 31 आ गया, कहता है आई, I am R 23 है, चेक करो गाइस, ये आ गया 20, थ्री बिल्कुल सही। आई भी है। एफ़ हमारा सेवेंटी सिक्स है चेक करो। गाइस सेवन और सिक्स बिल्कुल सही एफ़ है। सेवेंटी सिक्स भी आ गया। ई हमारा सेवेंटी नाइन है, ये बोलते हैं सेवन ठीक है, ये रहा सेवन और नाइन बिल्कुल सही ई भी है इधर। तो ये हमारा सही रहेगा that C option is the right one आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर टू की ओर, जिधर आपको और डाउट्स जो कोई भी होगी वो क्लियर हो जाएँगे। बात करते हैं। कहता है, इधर भी एक बार देख लेते हैं, पहले कॉलम लेना है, लो रो लेनी है। पहले कहते हैं पहले कॉलम then रो। आप देख सकते हो टी का क्या नाम दिया था, टी का नाम दिया था पहले थर्टी, ठीक है, थ्री ज़ीरो, ये आ गया ना थ्री ज़ीरो, इस लाइन में ऐसे आ जाओ सीधा, ठीक है, this is thirty. अब ध्यान से देखना, मिल्क का लिखना है, किसका लिखना है, मिल्क का। एलिमिनेट करते हैं, एम का पहले दिए ट्वेंटी, सर ट्वेंटी पे तो बैठे हैं ई साहब, तो ये तो ऑप्शन गलत, सी ऑप्शन भी गलत क्योंकि उधर भी ट्वेंटी है। बात करते हैं ट्वेंटी वन पे कौन है, सर ट्वेंटी वन पे एम है, ठीक है, ट्वेंटी वन पे कौन है, एम है, मतलब अभी तक मेरा बी और डी ऑप्शन सही चल रहा है, ठीक है, बी और डी ऑप्शन सही चल रहा है। अब आगे पकड़ते हैं, अब ये भी 78 है, ये भी 78 है, तो इसको करने की जरूरत नहीं है। इधर 32 है, इधर 23 है, चलो देखते हैं। एल, एल देखो, एल 32 है, एल हमारा 32 है, एल हमारा ये गाइस है 32, अभी तक ठीक है। अब 23 देखो, एल है सर 23 भी है, एल 23 भी है, तो अभी तक बी और डी ऑप्शन हमारा ठीक चल रहा है। अब इधर हमारा 76 दी है, इधर भी हमारा 76 दी है, ठीक है। तो इसके आंसर ये दोनों बन रहे हैं, मे बी इस क्वेश्चन में थोड़ी सी प्रॉब्लम है, ये कोई ना मैं चेक कर लूँगा, फिर भी इसके ये दोनों आंसर्स बने, ठीक है। तो इसका बी एंड डी बोथ है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अब देखो इधर कुछ सिंबल दिए हैं, इधर नंबर की जगह बस क्या सिंबल, बाकी क्वेश्चन सेम है। देख लेते हैं क्या बोला इसमें। कहता है पहले रो है, देखो इधर पहले क्या है, रो है फिर कॉलम है, मतलब एन को कैसे रिप्रेजेंट करना है, एंड और एट अ रेट से, ठीक है। एन आपका आ गया ये रहा, ठीक है। आप देख सकते हो पहले ये वाला करना है, उसके बाद ये करना है। अब देखो किसका बोला है, ड्रम का, किसका बोला है, ड्रम का। पहले देखते हैं एंड और एट अ रेट और एंड के ऊपर कौन बैठा है। एट अ रेट ये आ गया और एंड कहां पे आ गया, ये आ गया, तो ये तो कहीं नहीं है, ये तो है ही नहीं, ठीक है, ये तो आएगा ही नहीं। बाकी बोलते हैं एट अ रेट और at a rate, at a rate और एट अ रेट पे डी है, ठीक है, एट अ रेट और at a rate, at a rate पे डी है, तो ए ऑप्शन तो गलत हो गया, बी ठीक है अभी तक, सी भी ठीक है। एंड और डॉलर, एंड पहले हमने कौन सा देखना है, मैंने अभी आपको बताया, पहले हमने रो देखनी है, तो एंड ये रहा एंड और ये रहा डॉलर, तो उधर भी डी है, तो अभी तक मेरा डी ऑप्शन भी सही है, मतलब ए वाला तो बाहर हो गया, ए वाला बाहर हो गया। अब देखते हैं नेक्स्ट, कहते हैं डॉलर और डॉलर पे आर होना चाहिए, डॉलर और डॉलर पे आर होना चाहिए, तो this is your dollar, this is your dollar, तो डॉलर और डॉलर पे आर है, मतलब अभी तक बी ऑप्शन भी सही है, टी भी सही है। इधर है डॉलर और हैशटैग, ये आपका आगे डॉलर और हैशटैग, तो ये तो एम है इधर, तो इधर से हमारा ये वाला ऑप्शन भी गलत हो गया, ये वाला ऑप्शन भी क्या हो गया, गलत हो गया, सी भी। अब देखना ध्यान से इधर एंड और स्टार, ठीक है, किसके लिए, यू के लिए। यू के लिए क्या होना चाहिए, एंड और स्टार, ये आपका आ गया एंड, ठीक है, ये एंड और स्टार, ये आ गया यू, बिल्कुल सही, अभी तक ये ठीक है। और कहता है हैश और हैश, हैश और हैश पे तो हमारा डी बैठा हुआ है, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। तो हमारा आंसर कौन सा सही रहेगा, B option is the right one, ठीक है, ये बी ऑप्शन सही रहेगा। एक बार ये भी चेक कर लेते हैं, एम पे ये बैठा हुआ डॉलर और हैश, ये रहा डॉलर और ये रहा हैश, बिल्कुल सही, ठीक है। तो बी ऑप्शन हमारा सही है क्योंकि इसमें चारों के चारों सही हो। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इधर आपके नंबर्स दिए हैं और जो कॉलम्स और रोज में दिए हैं, that is your alphabets. अब देखते हैं इधर क्या बोला है। इधर कहता है पहले रो, इधर भी सेम क्वेश्चन आ गया, कहता है पहले रो, ठीक है, उसके बाद कॉलम। मतलब फाइव को कैसे रिप्रेजेंट किया, बीसी से। फाइव को कैसे रिप्रेजेंट किया है, बीसी से। ये देखो पहले ये वाला, उसके बाद ये वाला साइड, ठीक है। अब देखो कहता है सिक्स सेवन टू नाइन बताना, सिक्स सेवन टू नाइन। पहले बताओ इधर क्या दिया, बीई, देखते हैं बी बी ई, ठीक है, इधर सिक्स है, बिल्कुल सही। ए बी सी ऑप्शन तो सही हो गया। डी में देखते हैं बी डी, सिक्स पे बी डी होना चाहिए, बी डी, बी डी पे तो वन बैठा हुआ है, तो ये वाला ऑप्शन तो पहले ही बाहर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट बोलते हैं बी बी, किसका, सेवन का। सेवन का क्या होना चाहिए, बी बी, ये तो बाहर है, एट है इधर, तो ये वाला बाहर। अब बोलता है ईसी होना चाहिए, ईसी तो मेरे हिसाब से हो ही जाएगा क्योंकि दोनों ऑप्शन वही दिया है, तो ईसी पे सेवन बैठा हुआ, बिल्कुल सही। तो अभी तक हमारे दो ऑप्शन बाहर हो गए हैं, दैट जो ए एंड डी बाहर हो गए, बचे कौन कौन से, बी और सी। अब ध्यान रखना नेक्स्ट क्या बोलता है, ई बी और ए बी, ठीक है। इसका ई बी बताना है, टू का, टू का ई बी पे तो थ्री बैठा है तो ये बाहर हो गया। ए बी देखो, ए बी पे टू बैठा हुआ है तो टू ही चाहिए, ठीक है। ए बी पे टू बैठा हुआ है, ए यही चाहिए, तो C option is the right one, ठीक है। बाकी सब बाहर हो गए तो सी ऑप्शन बच गया, तो सी ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्लियर है गाइस? आगे बात करते हैं अपना लास्ट क्वेश्चन की ओर। इसमें आपके कुछ साइंस है, अल्फा बीटा गामा वगैरह, ठीक है, लैम्बडा, तो ये सब कुछ कुछ साइंस है, हम ये देख लेते हैं एक बारी। तो देखते हैं क्या कहता है। कहता है हमें किसका चाहिए, ड्रीम। पहले देख ले क्या है, पहले बोलता है पहले रो, पहले क्या बोला है, रो then column, ठीक है, देख लेते हैं।
ड्रीम का लिखना है, dream, D R E A M, dream का लिखना है। तो डी का पहले कहता है बीटा और बीटा, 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 बिल्कुल सही, पहला ऑप्शन तो सही है। बीटा और गामा, बीटा और लैम्बडा, सॉरी, हाँ ठीक है, बीटा और लैम्बडा ये आपका आ गया। तो इधर तो डी बैठा होना चाहिए था, तो ये नहीं है ऑप्शन। ये और ये क्या हो गए, बाहर हो गए। बीटा और बीटा ये सही है, अभी हमने चेक किया, ठीक है। अब ये वाले साइन जो भी है यार, ये वाले साइन देखते हैं। इधर हमारा क्या होना चाहिए, इधर हमारा होना चाहिए गाइस are होना चाहिए। क्या होना चाहिए, आर होना चाहिए। तो पहले हमने कौन सा देखना है, अगर मैं बात करूं, ये रहा, ये रहा, फिर ये रहा, इधर तो हमारा ए बैठा हुआ है, हमें तो आर चाहिए, तो ये वाला ऑप्शन भी बाहर। अब ये वाले ऑप्शन में देखते हैं, पहले हमें ये वाला साइन, हाँ ये रहा ना, हाँ ये रहा, then lambda रहा, बिल्कुल सही, ये सही चल रहा है। तीन ऑप्शन पहले ही बाहर हो गए तो डी ऑप्शन से राइट, तीन ऑप्शन हमारे पहले ही बाहर हो चुके हैं तो D option is the right one. आगे आपको करने की जरूरत नहीं है, इधर ही आपका क्वेश्चन खत्म होता है। होप से यार समझ आई होगी कितना इजी टॉपिक है। मैं नहीं चाहता कि इसके आपके मार्क्स कहीं भी जाए, बस आपको बताना चाहता है ये टॉपिक कैसा है। आपको होप सो पता चल गया होगा किस किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। आपको अब रेगुलर इसके ऊपर लेक्चर्स आया करेंगे, तो आप जो भी इस चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। हमारे एंड से इसी तरह की वीडियोस आती रहेंगी। और आपको मैंने अपने कोर्स के बारे में बता दिया, आपको कोर्स उधर कंप्लीट है, उधर आपका मैथमेटिक्स कंपोनेंट आपको कंप्लीट मिल जाएगा, आपको उधर कंप्यूटर कंपोनेंट कंप्लीट मिल जाएगा, आपको उधर इंग्लिश कंपोनेंट कंप्लीट मिल जाएगा, जीके के साथ साथ हर एक topic, each and every topic के साथ साथ टेस्ट सीरीज भी आपको उधर उसी में कॉम्प्लीमेंट्री मिल जाएगी। तो गाइस आज का अपना टॉपिक इतना ही रखते हैं, तो मिलेंगे जल्द अपने नए सेशन में, तब तक आपसे अलविदा, शुभ रात्रि, गुड नाइट।